राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज की इस वीडियो में हम देवउठनी एकादशी पर देव उठाने की बहुत ही सरल पूजा विधि देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम देव बना लेंगे। वैसे तो देव दीवार पर ही बनाए जाते हैं। आप दीवार पे या लकड़ी के पाटे पर या ज़मीन पे भी जैसी आपकी सुविधा हो उसके अनुसार बना लें। तो देखिए, मैं यहाँ पे ज़मीन पे बना रही हूँ। देव बनाने के लिए हमें गेरू यानी लाल मिट्टी लेनी होती है, साथ में खड़िया भी लिया जाता है। अगर आपको मिल जाए तो आप ले सकते हैं, नहीं तो आप सिर्फ गेरू से भी बना सकते हैं। तो देखिए, थोड़े से गेरू में हम पानी मिलाकर इस तरह से देव बनाना शुरू करेंगे। हमें देवों का घर बनाना होता है। देवउठनी एकादशी के दिन दिन में आप किसी भी समय देव बना लें। शाम के सूर्यास्त के बाद देव उठाए जाते हैं। जब भी आपके पास टाइम हो तब आप देव बना लें। एक बात का आप ध्यान रखिए, देव जब भी आप उठाएंगे तो आपका मुंह पूरब या उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। आप ये देव घर में जहाँ खाली जगह हो वहाँ बना सकते हैं, आंगन में, छत पे या बालकनी में, जैसी आपकी सुविधा हो उसके अनुसार आप देव बना सकते हैं। या फिर आप अपने घर के मंदिर के सामने भी देव बना सकते हैं। जहाँ पर सुविधा हो वहाँ आप देव बना लें। जैसे आपके यहाँ बनाया जाता हो, जैसे आपको आता हो वैसे आप देव बना लें। आपको इसमें डिजाइन करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे भी आप बना पाए वैसे बना लें। तो देखिए, इस तरह से हम देव बना लेंगे। इसी तरह से देवउठनी एकादशी पर देव बनाए जाते हैं। अब थोड़ा इसे हम सूखने देंगे। उसके बाद हमें कोई भी खड़ा अनाज लेना होता है, तो आप गेहूं ले सकते हैं या बाजरा ले सकते हैं। चावल हमें नहीं लेना है, अनाज लेना ज़रूरी होता है। इसके साथ हम मूली ले लेंगे। मूली हमें पत्ते वाली लेनी है, पत्ते हमें इसके नहीं तोड़ने हैं। इसके साथ हमें शकरकंदी लेनी है, तो हम यहाँ पे शकरकंदी ले लेंगे। इसके साथ देखिए हम सिंघाड़े ले लेंगे, पानी फल जिसे बोला जाता है वो ले लेंगे। साथ में हम कोई भी फल ले लेंगे। इसके बाद हम आंवला ले लेंगे। आप सब्जियां भी ले सकते हैं, मूंगफली ले लेंगे, रुई ले लेंगे। इसके साथ मौसम के अनुसार जो सब्जियां मिलती हो वो भी आप ले सकते हैं। इसके साथ में हमें कोई भी मिठाई लेनी होती है, तो मैंने यहाँ पे बतासे लिया है, आप मिठाई भी ले सकते हैं। गन्ना लेना हमें ज़रूरी होता है, अभी मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं लिया है। आपको अगर मिल जाए तो आप देवउठनी एकादशी पे गन्ना पूजा में ज़रूर लें। इसके बाद हम एक दिया रख देंगे पूजा के लिए। तो ये हमारी सभी सामग्री पूजा के लिए तैयार हो गई। अब हम इसे ढक देंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे परात लिया है, आप इस पे स्वास्तिक बना लें, अच्छे से इसे सजा लें। परात सबसे शुद्ध बर्तन होता है हमारे किचन का, इसलिए इसका हम पूजा में इस्तेमाल करेंगे।
अब हम सभी चीज़ को ढक देंगे। आप इस तरह से दिन में पूजा की तैयारी कर ले। उसके बाद सूर्यास्त जब हो जाएगा तब हमें देव उठाना है। तब तक आप इसी तरह से सभी चीज़ को ढका रहने दें। जब सूर्यास्त हो जाएगा तब हम देव उठाएंगे। चारों तरफ हम फूलों का आसन देकर दिए रख देंगे। अब हम थोड़ा सा परात उठाकर दिया जला लेंगे। इसके बाद हमें गीत गाते हुए देव उठाने हैं। तो आपके यहाँ जैसे गीत गाए जाते हैं वैसे गीत गाएं, क्योंकि गीत सभी जगह के अलग-अलग होते हैं। इसके साथ देव उठाते समय यह भी कहा जाता है, उठो देवा बैठो देवा, अंगुरिया चटकाओ देवा, नई सूत नई कपास, देव उठाए कार्तिक मास। इस तरह से बोलते हुए देव उठाए जाते हैं। देव उठाने के मंत्र भी होते हैं। आपके यहाँ पे जिस तरह से गीत गाते हुए देव उठाए जाते हैं उस तरह से देव उठाए। अपने गोत्र का नाम लेते हुए हम परात को उठा देंगे। इस तरह से हमारे देव उठ जाएंगे। अब हम घंटी बजा देंगे, शंख बजा देंगे। देव उठाने के बाद सबसे पहले हम देव को तुलसी अर्पित करेंगे। कहते हैं तुलसी अर्पित करने के बाद ही भगवान अपनी आंखें खोलते हैं। उसके बाद चंदन से, हल्दी से तिलक कर देंगे। वस्त्र स्वरूप हम कलावा समर्पित कर देंगे, फूल अर्पित कर देंगे और तिल अर्पित कर देंगे। और देव के घर में जो हमने दिए रखे हैं वो सभी दिए हम जला देंगे। तो इस तरह से हम देव उठा लेंगे। इसके बाद हम पाँच या सात बार आरती कर लेंगे। इस तरह से हमारे यहाँ देव उठाए जाते हैं। घर के सभी सदस्य मिलकर देव को उठाते हैं। इसके बाद सभी लोग परिक्रमा करते हैं। आप पूजा में दक्षिणा जरूर रखें। मैं दक्षिणा रखना भूल गई थी। इसके बाद देखिए ये जो भोग प्रसाद है वो हम सभी में बांट देंगे। रुई का हम बत्ती बना लेंगे। अगर आपने अनाज ज़्यादा लिया है तो फिर आप कुछ दक्षिणा रखकर उसका दान कर सकते हैं। इसके बाद हम पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे और भगवान से आशीर्वाद लेंगे। अगर आपको देव उठाने की ये सरल विधि पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।